आप नरमांस भक्षियों के साथ, cannibals के साथ इलाहाबाद में रात गुजारते हैं। क्या कहानी है वो साहब?
अघोरी चिता में कूद गए और then started fighting each तरह एक दूसरे से लड़ने लगे और एक दूसरे को काटने लगे। तो वो बहुत ही, और रात के बारह बजे बिल्कुल फिल्मी सेट की तरह था वो। क्या, और वो बहुत हो जाता था वायलेंट उसके बाद।
आपने अपनी किताब में इशरत जहां एनिग्मा नाम से एक चैप्टर साइट किया है। इस पर एक धड़ा ये कहता है कि ये लोग आतंकवादी थे या ये लोग प्लॉटर्स थे, लेकिन एक धड़ा कहता है कि नहीं, ये सारे फेक एनकाउंटर्स थे, झूठा एनकाउंटर था, स्टेज्ड एनकाउंटर था।
जी जी जी। अब इतने साल हो गए थे हमें एग्जैक्टली याद नहीं, किताब को भी हमको लिखे हुए थोड़ा वक्त हो गया है, प्रिंट अभी हुई है।
और आपकी रिपोर्टिंग पर आप यूपी एसटीएफ गुस्सा भी हुई थी आपसे।
हमको ये बताया गया था कि वो जो है खुश नहीं है और ये है वो है।
मार्च 2022 में कश्मीर की आपकी यात्रा में हुआ क्या था?
जी जी जी। जब हम लोग पहुँचे कश्मीर के अंदर तो हम लोग को बैठा दिया गाड़ी के अंदर। तो हुआ कि कश्मीर की कम से कम फ़िज़ा इतनी अच्छी है तो उसके कम से कम आनंद तो उठाए उसका। तो उसने शीशा खोलने की कोशिश की पीछे की। तो ड्राइवर ने कहा सर बीपी है। बोला, किसको बीपी है? तुम तो जवान आदमी हो। बोला नहीं वो शीशा बुलेट प्रूफ है।
कौन है शोएब शेख और कहानी?
तो जब हमने हमको ये बताया गया कि can not write the company's name which is called Exact.
Exact.
Exact के लिंक्स Dawood Ibrahim के साथ मिलते हैं, ऐसा माना जाता है कि है।
बेनज़ीर भुट्टो से एक होटल में मिलते हैं आप।
बेनज़ीर भुट्टो से उनके घर में मिले थे।
उस इंटरव्यू में क्या क्या बोला था उन्होंने?
उन्होंने कई चीज़ें बताई थी।
कुछ तो बताइए। आपने लिख दिया है कि अगर वो सारा ब्यौरे या सारे ब्यौरे आ जाए तो पाकिस्तान में भूचाल आ जाए, कुछ तो ब्यौरे शेयर करिए।
हाँ, ये हाँ, क्योंकि
नमस्ते, मेरा नाम सिद्धांत है और Kitabwala में आज हम बात करेंगे The Maz Files इस किताब पर। इसका पूरा नाम है The Maz Files Scoops Scams and Showdowns. इसको लिखा है Mazhar Farooqui ने, जो इस Kitabwala के अंक में हमसे मुखातब होंगे। आ, किताब पर आए तो कुछ और चीज़ें बता दें। किताब को छापा है वेस्टलैंड बुक्स ने। आ, इस किताब का जो अभी का जो पेपर बैक संस्करण मेरे हाथ में, इसका मूल्य है चार सौ निन्यानवे रुपये। नॉन फिक्शन कैटेगरी में है। कहीं से खरीदेंगे तो छूट वूट भी मिल सकती है। आगे आने वालों में दामों में भी परिवर्तन हो सकता है। किताब के इस Kitabwala के संग को बाद में देख रहे हो तो ज़रूरी नहीं है कि आपको यही दाम, यही काम, यही नाम सुनाई दे। चीज़ें बदलती रहती हैं। पत्रकार जब अपनी पत्रकारिता शुरू करते हैं तो वो कई तरह से कई तरह से रिपोर्टिंग शुरू करते हैं। कई अमूमन जो आम तौर पे छो छोटी छोटी रिपोर्ट्स लिखते हैं, सांस्कृतिक कार्यक्रमों की, सम्मान समारोहों की, चोरियों की, साइकिल चोरी की, बाइक चोरी की, चरस गांजा का रैकेट पकड़े जाने की, पुलिस की बर्बरताओं की, नेताओं के भ्रष्टाचारों की, प्रोटेस्ट समारोहों की छोटी खबरें जो जिला स्तर पे घटित होती हैं। धीरे धीरे समय के साथ पत्रकार अपना काम बढ़ाते जाते हैं, अपने काम का दायरा बढ़ाते जाते हैं अलग अलग किस्म की रिपोर्टिंग में हाथ डालते हैं, कभी वो अलग अलग ज़िलों में जाते हैं अलग अलग प्रदेशों में, फिर अलग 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 देशों में भी यात्रा करते हैं। Mazhar Farooqui जिन्होंने ये किताब लिखी है, उनका एक लंबा चौड़ा करियर है। कई अखबारों में काम कर चुके हैं, Hindustan Times Times of India और पायनियर, उसके बाद गल्फ़ टाइम्स और गल्फ़ न्यूज़ और अब Khaleej Times में काम कर रहे हैं। दुबई में रहते हैं, लखनऊ से ताल्लुक़ रखते हैं। क्योंकि ये किताब बहुत सारे अकाउंट से भरी है, बहुत सारे बहुत सारे इसमें ब्यौरे हैं, कई रिपोर्ट्स के ब्यौरे हैं, कई रिपोर्ट्स जो प्रदेश में घटित होती हैं, कई इसमें से कई रिपोर्ट्स ऐसी हैं जिन्होंने हमारे देश की पॉलिटिक्स को भी कई कई तरीक़ों से प्रभावित किया है। तो हम सब कुछ पे बात करेंगे। Mazhar साहब बहुत बहुत स्वागत है Kitabwala में आपका। और सबसे पहली बात, हम सब कुछ पे आए, इस किताब में आपकी, आपका जो अकाउंट शुरू होता है, आप पत्रकारिता में कैसे आए हैं, इस पे बात करें। उसके पहले हम ये जानना चाहते हैं कि किताब है क्या।
सो, किताब का क्या है कि पिछले 20 साल से हम दुबई में हैं और वहाँ पे लोगों का मानना है जब हम आते हैं इंडिया में कि वहाँ पे क्या जर्नलिज्म है, वहाँ तो बहुत सेंसरशिप है। और ये बात सच, सही सही सच भी है मतलब इतना आसान नहीं है वहाँ पे जर्नलिज्म करना। So the idea was to put together something जिसको हम डॉक्यूमेंट कर पाए, जो बता पाए लोगों को कि भाई एक आदमी था जिसने कुछ दिल गुर्दा दिखाया और ऐसी स्टोरीज करी। तो इसको शुरू किया हमने कि कल को जो नेक्स्ट जनरेशन के लोग आए, हमारे फैमिली के लोग हो, देखें कि भाई एक किताब छपी जिसने कि कुछ इस तरह काम किया, ये पर्पस लिखने का। जब लिखना शुरू किया तो बहुत सी कहानियाँ थी जो किसी जर्नलिस्ट के साथ होती है अपने करियर के अंदर, उसको हमने डॉक्यूमेंट करना शुरू किया। और पर्पस इसको कंबाइन न करें, बल्कि इसके पीछे कहानी बताएँ, बिहाइंड the scene stories बताएँ, कैसे उन्होंने स्टोरीज करी, क्या उसके पीछे हुआ, तो वो इस तरह से बन के आ गई। और इसलिए can not write all the stories, कुछ हमने लिखी इसके अंदर, कुछ छुट गई हैं, तो बस जो आपके सामने वो यही है।
तो ये मतलब पहली किताब है आपकी, साहिब किताब होने की भी बधाई आपको।
पहली किताब है जी। जी जी, thank you so much.
बताइए, पत्रकारिता में कैसे आना हुआ आपका?
सो हम लोग का जो बिज़नेस फैमिली का है वो कंस्ट्रक्शन का है। हम लोग के सारे रिश्तेदार वगैरह बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में है। तो कई बार कोशिश की गई कि हमको इसमें आप पर हम तो किताब के शौकीन थे शुरू से। I used to write columns for newspapers जो उस ज़माने में थे, कॉलेज में लिखते रहे मैगजीन्स में। तो तमाम कोशिश के बावजूद जब घर वालों को लगा कि इनका कुछ नहीं हो सकता, तो एक छोटी सी मैगजीन उसका नाम था लखनऊ सिटी मैगजीन, वहाँ हमने शुरुआत करी।
और चूँकि मैगज़ीन बहुत छोटी थी तो वहाँ पे बस मैगज़ीन बेचते नहीं थे, लिखते भी उसी के अंदर थे, रिपोर्टिंग भी करते रहे, पेज भी उसी में बनाते रहे। कुछ ज़माने में होती थी फ्लॉपी ड्राइव, उसके अंदर स्टोरी लिख करके फिर जाके उसका प्रिंट आउट निकलवाना, ये सब करना शुरू किया। तो धीरे धीरे स्टोरीज करनी शुरू की, लोगों ने जाना, दिलचस्पी बढ़ गई, इस तरह से हम लोग इसमें आ गए। लेकिन उसकी जो पीछे की कहानी है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। वो ये है कि 1990 उन्नीस सौ इक्यानवे के आसपास की बात है। लखनऊ में हम थे, जो कि बहुत मशहूर है अपनी गंगा जमुनी तहज़ीब के लिए। वहाँ पे एक बहुत ही भयानक दंगा हुआ और कुछ लोग, कुछ दुकानें वुकानें जला दी गई।
प्री बाबरी मस्जिद डिमोलिशन।
प्री प्री मस्जिद डिमोलिशन से पहले की बात है, 91 की शायद बात है।
जी।
और पुलिस के कुछ लोग हमारे मोहल्ले में आ गए। तो हमारा घर जो है लखनऊ में गणेशगंज में है और उसके जो पीछे का इलाका है वो प्री डोमिनेंट मुस्लिम इलाका है और आगे की तरफ प्री डोमिनेंट हिंदू इलाका है। हमारा घर बिल्कुल बीच में है और हमारा घर 1914 का बना हुआ है, बहुत पुराना घर है हमारा। और क्या हुआ कि पुलिस ने सुबह सुबह सात बजे के आसपास धावा बोला उस मोहल्ले के अंदर किसी को पकड़ने के लिए, और वहाँ पे लोगों ने रेजिस्ट किया, नहीं करना चाहिए था उनको, लोगों ने ईंटा पत्थर वत्थर फेंका। लेकिन पुलिस ने जो उसके ख़िलाफ़ एक्शन लिया वो बहुत ही मेरे ख़्याल से आई थिंक नहीं लेना चाहिए था उनको उस तरह का एक्शन। उन्होंने एक स्कूल की छत पे पोजीशन ले ली और गोली चलानी शुरू कर दी। तो जो नीचे घर थे उसमें जो लोग रह रहे थे सुबह उठ के बेचारे बैठे थे। जाड़े का दिन था, आई थिंक सत्रह जनवरी का दिन था मेरे ख्याल से, सुबह सुबह सात बजे। और बिफोर लोगों को रियलाइज़ हो क्या हो रहा है, चार पांच लोग मार दिए गए। उस पर कुछ लोग हम जानते थे जो साथ के लड़के थे हम लोग के, हम लोग के हम उम्र थे, तो वो बहुत ही ट्रैजिक था। और उसके बाद जो ख़बरें छपी अखबारों के अंदर वो उससे ज़्यादा तकलीफ तकलीफ उसको देख के हुई। उसमें लिखा गया कि फलाने के घर से हथियारों से हमला हुआ, जबकि कोई किसी घर में गुलेल नहीं थी उस ज़माने में, तो हथियार कहाँ से होंगे। और जो हमारे मोहल्ले के मस्जिद के इमाम थे वो नाबीना थे, मतलब ही कुडंट सी एनीथिंग। उनको बीच सड़क के ऊपर उनके हाथ में गोली मार दी गई और ये बताया कि हथगोला फेंक रहे थे। तो इस तरह की खबरें छपी और हमको बहुत अफसोस था कि कोई भी देखने आया नहीं है, कोई भी अखबार का आदमी नहीं आया पता करने के लिए कि सच्चाई क्या है। और ये खबर छपी सारे अखबारों में। तो हुआ कि एटलीस्ट ये एक इम्पोर्टेंट है कि कोई होना चाहिए जो कि सच बताए। तो दिल में सोच लिया कि हम बनेंगे पत्रकार और जो बात होगी सही करेंगे।
उस घटना में आपके साथ भी हिंसा हुई थी, आप गए थे स्टेशन जब ये हुआ था।
जी जी जी। तो उस दिन क्या हुआ था कि हमारे कुछ कज़न्स जो थे वो दिल्ली से आ रहे थे और लखनऊ मेल से शायद आ रहे थे। सुबह की फ़्लाइट वो आती है ट्रेन, तो हम लोग उनको पिक करने चार बजे स्टेशन गए। वहाँ घर से बहुत करीब है, शायद दो चार किलोमीटर होगा। जब लौटे अब इस बीच में ये घटना हो चुकी थी। अब उस ज़माने में फ़ोन थे नहीं, व्हाट्सएप नहीं था कि हम लोग को पता लग पाया क्या हो पाया। तो जब अपने मोहल्ले पहुँचे हम तो सब सड़क के बैरिकेड्स वगैरह लगे हुए थे और हम लोग कायदे से ड्रेस्ड अप थे, कार में थे, हमारे फादर थे हमारे साथ, हमारे कज़न्स थे।
हम लोग को रोक लिया गया, पुलिस ने उतारा। और अगर आप कार में जा रहे हो और आप कपड़े अच्छे पहने हो तो आप नहीं उम्मीद करते कि पुलिस आप इस तरह से बर्बरता से बात करेगी। जब हमने अपना नाम बताया पुलिस को कि हम लोग हैं और हम लोग स्टेशन से आ रहे हैं अपने भाई को पिक करके, टिकट दिखाया उनको, सामान दिखाया, लेकिन कुछ नहीं सुनी पुलिस वालों ने और हम लोगों के ऊपर अटैक कर दिया लाठी से और, और बंदूक के बट से। और हमारे फादर को भी काफ़ी उन्होंने वो किया और हमको भी काफ़ी किया, तो वो बहुत शॉकिंग था। और ज़ाहिर सी बात है हम लोग इतने पुलिस वाले थे और हम लोग बिल्कुल स्टन हो गए कि क्या हो रहा है। और हमें याद है एक पुलिस वाले ने बाकायदा बंदूक भी वो कर ली, लोड कॉक कर ली, हाँ, कि ये देखिए भाग रहे हैं।
कॉक कर ली।
जबकि हम लोग क्या कर रहे थे, हम लोग तो वापस आ रहे थे अपने अपने स्टेशन से। तो ऑब्वियसली काफ़ी टेरिफाइंग था। जब घर पहुँचे मालूम चला कि हमारे दो कज़न्स को पुलिस ले गई थी और उनको बहुत बुरी तरह टॉर्चर किया गया था, इतना मारा गया था कि वो लेकिन they couldn't stand. जब हम लोग पुलिस स्टेशन गए उनसे उनसे मिलने के लिए रात में किसी के थ्रू, कर्फ्यू लग गया था, तो वो बेचारे लॉकअप के अंदर थे और उनको तरह तरह के ताने दिए जा रहे थे। तो बहुत देख के तकलीफ़ हुई कि सिर्फ चूँकि उनका नाम एक तरह की कम्युनिटी का है तो उनको उस तरह पकड़ा जाए, जबकि उनका कोई लेना देना नहीं था दंगे से। वो बेचारे शरीफ लोग थे, अभी भी हैं वो मेरे कज़न्स, लेकिन लखनऊ में रहते हैं जी।
लखनऊ में रहते हैं अभी? लखनऊ आना जाना होता है आपका?
हाँ, बराबर आते हैं।
आप ये बताइए कि अब आपने ये देखा कि उस पूरी घटनाक्रम का गलत तरीके से मीडिया ने पोर्ट्रेल किया, उसको गलत तरीके से रखा, लिखा, समझाया।
जी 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 जी। आई वुडंट से गलत तरीके से किया गया, क्योंकि क्या होता है कि अभी भी हम देखते हैं कि मीडिया जो है प्रेस हैंडआउट्स के ऊपर डिपेंड करता है। No one goes knocking at the door कि भाई जाके देखो, तफ्तीश तो करो क्या हुआ है।
हेयर वर्जन्स जिसको कहते
जो हैंडआउट जो हैंडआउट दे दिया उसको उन्होंने छाप दिया, उस पर उन्होंने बता दिया कि इनके घर से हमला हुआ तो अत्याधुनिक हथियारों से, छप गया अखबारों के अंदर। कम से कम जाके चेक तो करो भाई कि उनके घर में हथियार थे कि नहीं थे। एक नाबीना आदमी को सड़क पे गोली मार दी हाथ में उनके, वो बच गए थे वो हथेली पे, हाँ।
हाथ पे, हथेली पे। अच्छा।
और कहा गया कि ये जो है हथ गोले फेंक रहे थे, तो वो तो बहुत कॉमिकल बात है, लेकिन किसी ने चेक नहीं किया कि वो भाई he is dead now, तो वो ज़िंदा नहीं है बताने के लिए, क्योंकि वो इतने।
आपने अपनी किताब में एक ज़रा एक जगह ज़िक्र किया है आ, कि पुलिस वाले बोल रहे थे कि ये रहा जावेद मियांदाद का छक्का।
जी, ये ये बात सच है, क्योंकि जो कज़न जिनका जिक्र हुआ था उनका नाम जावेद है, हमारे कज़न का। तो जब उनको पुलिस वाले मार रहे थे तो यही कह रहे थे कि जावेद मियांदाद का छक्का। तो
जो एशिया कप में जावेद मियांदाद ने आखिरी बॉल में छक्का मार के जिताया था, उसका ज़िक्र करते हुए।
कि जो तकलीफ़ हम लोग की बहुत थी, हमें याद है वो मैच बहुत हम लोग जीत रहे थे, हम लोग हार गए। वो दर्द हम लोग के दिल में था, लेकिन उसको इक्वेट कर देना, हमारे कज़न को मारना और कहना कि लो छक्का जावेद मियांदाद का तो वो बहुत और हम लोग बहुत यंग थे लाइक नो लाइक सेवनटीन एटीन शायद ऐसी कुछ उम्र रही होगी, नहीं आई थिंक ट्वेंटीज़ में रहे होंगे। तो ये देखना और ये मजबूरी में देखना कैसा हो रहा है तो वेरी ट्रोमेटिक तो एक तो मोहल्ले के चार लड़के मार दिए गए, उसके अलावा ये लाछन लग गया कि हम लोग के घरों से हमले हुए और फिर हमारे कज़न को पकड़ के बंद करके उसको उस तरीके से मारना। He couldn't stand up for days कई महीनों तक वो खड़े नहीं हो पाते थे। और वो कज़न हमसे उम्र में बड़े थे तो we look up to them कि अगर आपके घर में कोई बड़ा कज़न हो आप उनको देख के वो होते हैं कि भाई हमारे बड़े हैं। And to see him in that shape वो काफ़ी ट्रोमेटिक था।
तो किस साल में फिर आप पत्रकारिता में लगा कि आप मतलब आपने रिपोर्ट करना शुरू कर दिया?
हाँ तो उसके बाद हम लोग एक इंस्टीट्यूट था जर्नलिज्म का वहाँ पे दाखिला लिया। हालाँकि कुछ सीखा नहीं वहाँ से हम लोगों ने। लेकिन
नहीं, मुझे तो अभी भी लगता है कि पत्रकारिता के स्कूलों से कुछ नहीं सीखा जा सकता है।
जी जी जी।
मैं बहुत ट्रोलिंग के रिस्क पे ये बात कह रहा हूँ।
नहीं नहीं, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो हम लोगों ने ले लिया एडमिशन लेकिन कुछ सीखा नहीं वहाँ से। लेकिन फिर एक कॉलम लिखना शुरू किया टाइम्स ऑफ़ इंडिया में, जो एज ए फ्रीलांसर फिर एक छोटी मैगजीन थी लखनऊ सिटी मैगजीन उसको ज्वाइन किया हमने। तो 92 में हम अखबार में आ चुके थे मतलब छोटी मैगजीन में एक। इस तरह से शुरुआत की हमने अपने करियर की। तो वो अच्छा एक्सपीरियंस था लर्निंग का, क्योंकि हम लोग रिपोर्टर, राइटर, एडिटर, फोटोग्राफर सब कुछ उसी में थे। दो तीन लोगों का स्टाफ था, पर बहुत कुछ सीखने को मिला वहाँ पे।
किस तरह का असाइनमेंट्स मिलते थे शुरुआत में?
कल्चरल असाइनमेंट हम लोग करते थे, सिविक इश्यूज कवर करते थे ज़्यादातर, तो वही तरह ज़माने में।
शुरुआत में आपको इसी तरह की रिपोर्टिंग मिलती है, निकाय की मीटिंग, नगर निगम की मीटिंग, प्ले हो रहा है,
बस बस वही सब था। जी जी जी। प्ले हो रहा है, उसके अलावा चूँकि वो
सम्मान समारोह टाइप की चीज़ें।
जी जी जी। तो हमने बहुत वक्फा एज अ कल्चरल रिपोर्टर की तरह काम किया। तो अक्सर हम जाते हैं किसी कल्चरल प्रोग्राम, लोग कहते हैं तुम क्या कर रहे हो यहाँ के ऊपर? कहते हैं भाई हमने सब किया हुआ है, I have done all of this. तो
ठीक है। आ, अब हम लोग कुछ रिपोर्ट्स के होने का, उनके घटने का ज़िक्र करेंगे और उस पर बात करेंगे। आ, इसमें एक घटना मैं थोड़ा जंप कर रहा हूँ, अब टाइमलाइन में बहुत लंबा जंप आएगा। तो एक एक जंप है जहाँ पर आप नर मांस भक्षियों के साथ, कैनिबल्स के साथ इलाहाबाद में रात गुजारते हैं। क्या कहानी है वो साहब?
तो वो I am sure बहुत लोग जानते होंगे अघोरीज के बारे में आ, लेकिन ये रीडर्स जो हमारे ज़्यादातर मिडल ईस्ट में हैं वो शायद नहीं जानते इसलिए इसको अपने चैप्टर को ऐड किया। तो अघोड़ी वहाँ पे आई थिंक कोई कुंभ मेला था उसमें आए हुए थे। तो हम लोग को हुआ कि भाई इनसे बात की जाए लेकिन लेट्स गेट टू सी क्या करते हैं। तो जो वहाँ के अंडरटेकर थे इसको पिशाच शायद बोलते हैं मेरे ख्याल से हिंदी बहुत अच्छी नहीं है। तो उन्होंने बुलाया कि आप आ जाइए। तो हम लोग पहुँच गए वहाँ के ऊपर बड़ी क्यूरोसिटी भी थी। तो पहले दिन हम लोग गए तो देखा ये जो घोड़ी के हेड थे उनके साथ पाँच छः लोग थे और वो बिल्कुल नेकेड थे और नशे में रहते थे और तो थोड़ा हम लोग को देख के लगा कि फिर एक दो साइट्स हम लोगों ने देखी जो कि आज भी हमारे दिमाग में इनग्रेंड है। वो हमें याद है कि चिता जल रही थी किसी की एकदम से कड़कड़ा बारिश शुरू हो गई बिजली चमकी और वो फैमिली जो कि आई थी वो चिता को छोड़ के चली गई। उनके पास शायद मेटाडोर जीप थी। और वो अघोड़ी निकले और बिल्कुल ट्रांस में जाके कूद गए चिता के अंदर उसमें से उन्होंने बॉडीज़ को बाहर निकाला।
सुरेश पॉल थे आपके दोस्त आपके साथ।
जी जी जी। वो मेरे ख्याल से ऑस्ट्रेलिया में इस वक्त हैं। तो तो हम लोगों ने पिक्चर्स वगैरह उसकी क्लिक की। वो बहुत अफसोस की बात है कि जो फोटोग्राफर जिन्होंने पिक्चर क्लिक की वो अपने लिखा नहीं इसके अंदर आपको बता रहे हैं कि वो पिक्चर्स उन्होंने हम लोग को दी नहीं आज तक। वो किसी ने फॉरेन मैगजीन को दे दी तो हम लोग को मिली नहीं वो पिक्चर।
अच्छा तो अघोरी चिता में कूद गए जितने भी वो अघोरी
अघोरी चिता में कूद गए और देन स्टार्टेड फाइटिंग इसी तरह। एक दूसरे से लड़ने लगे और एक दूसरे को काटने लगे। तो वो बहुत ही और रात के बारह बजे बिल्कुल फिल्मी सेट की तरह था वो। क्या और वो बहुत हो जाते रहे वायलेंट उसके बाद। आपको भी अटैक करने लगते रहे।
अच्छा।
हाँ तो जो मेन अघोड़ी के लीडर थे वो तो बहुत ठीक थे मतलब I would say लेकिन जो बाकी थे उसमें कुछ एक बहुत मेटलिस्टिक थे कि आपकी घड़ी कभी मांग रहा है कोई आपसे शूज़ मांग रहा है कोई आपसे पैसे मांग रहा है। तो हम लोग बड़ा उनसे डिस्टेंस रखते थे। तो दो तीन दिन के बाद हम लोगों ने वो हुआ कि आज जाके देखते हैं क्या हो रहा है, आज देखते हैं क्या हो रहा है। तो वो हम लोग से खफा भी हो गए कि आप लोग आते हैं, पिक्चर शूट करते हैं। तो लास्ट डे क्या हुआ कि किसी ने बताया कि किसी की बॉडी जो है वहाँ पे रिवर के अंदर उसमें फंसी हुई है, जो गंगा का वो होता है, बराज बोलते हैं क्या उसको,
हाँ जो बंधा होता है।
बंधा होता है हाँ। तो आप लोग आ जाइए, तो हम लोग पहुँच गए। तो हम लोग बहुत दूर थे, मतलब ऐसा नहीं कि हम लोग करीब चले गए थे उनके। तो वो बॉडी को उसमें से निकाल रहे थे, वो फंसी हुई थी, क्या था। तो हम लोग पानी के अंदर, गंगा के अंदर चले गए, गंगा जी के अंदर। जीन्स पहने हुए थे, तो जाड़े के दिन थे। किसी ने देख लिया, अब वो चिल्लाया, ओ मारो इनको, मारो इनको।
आप लोग कितने लोग थे?
हम तो वो फोटोग्राफर था। और जो उन लोग घूमे, अच्छा वो हम लोग चूँकि जीन्स पहने हुए थे, जीन्स भीग चुकी थी और हम लोग शायद कैमरा भी वो कैरी कर रहे थे और हम जैकेट पहने थे और तो डर भी गए थे। तो दो चार सेकंड तो लगा कि अरे क्या हो रहा है। जब देखा कि वो त्रिशूल विशूल लेकर हम लोग तरफ दौड़ रहे तो हम लोग भागे वहाँ से।
और वो भी साइट ऐसी है जो कि अक्सर you know it plays in my mind कि वो त्रिशूल चमक रहा है मून लाइट के अंदर वो दौड़ रहे हैं पीछे पीछे हम लोगों के। फिर हम लोग भागे हम लोग जीप के अंदर बैठ करके जान बची। अब पता नहीं वो मारते कि क्या करते लेकिन वो अपने वो इंसिडेंट लिखा था उसमें अपनी किताब में घोड़ीस के बारे में।
उन लोगों ने कुछ डिमांड भी रखी थी आपसे ना कि शव साधना करनी है विस्की की बोतल लाओ सिंदूर लाओ।
हाँ जी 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 वो वो सब था मतलब जी जी जी। तो वो हम लोग ने बताया नो क्लू की शव साधना क्या होती है। वो हमने पहली बार देखी किसी डेड बॉडी के साथ ऐसे चीज़ें करना। तो वो बहुत ही टेरिफाइंग था और बहुत ही गोरी स्पेक्टिकल था कि फिर उन्होंने हमसे उन्होंने कहा कि देखना इसकी आँख खुल जाएगी मुर्दे की।
मुर्दे की।
हालाँकि आँख वाँख नहीं खुली हमने कुछ आँख को खुलती नहीं देखा लेकिन उन्होंने बहुत पूजा वूजा की। बड़ा देखो आँख खुल गई खुल गई पर ऐसा कुछ हुआ नहीं उस वक्त। लेकिन हम लोग थे वहाँ पे। और जो इवन जो हम लोग लास्ट डे गए जब ये बॉडी ड्रॉ कर रहे थे तो उसकी जो स्टेंच थी बहुत ही नॉसेटिंग थी। तो मुझे याद है मैं डैडी हमारी जैकेट लेके आए थे हमारे लिए बाहर से लेदर की जैकेट हाँ यूएस से।
लेदर का यूएसए
तो उसके अंदर उसकी वो जो जो लोग भाँग होती है क्या क्या होती है उसकी स्मेल और शराब की स्मेल और गांजे की स्मेल वो पूरी बस चुकी थी उसके अंदर।
वो गांजा गांजा जो होता है हाँ।
और for many days I couldn't eat properly कि इतना ज़्यादा उसका वो था असर।
अच्छा।
जी जी हमें बहुत रिफ्लेक्स हो गया था उसका ही दिन।
तो रिपोर्ट किया आपने कहाँ फिर? ये छपी कहीं रिपोर्ट किया आपने?
तो क्या था इस, इस स्टोरी की यूएसपी पिक्चर्स थी। तो हम लोग का स्पेशल एडिशन आने वाला था मैगजीन का। और ये था कि ये छपेगी हम लोगों ने पाँच छः पेज उसको कर रखे थे स्लॉट लेकिन वो फोटोग्राफ हम लोग को मिली नहीं आज तक के।
अच्छा वो फोटोग्राफ उन्होंने कहीं और भेज
हाँ तो वो हम लोगों ने वो स्टोरी छपी।
शेल हो गई।
तो इसलिए हमने स्टोरी को उसमें छापा है।
ओके ओके तो इसमें वो स्टोरी भी हैं जो कहीं नहीं भी प्रकाशित हुई कभी उनका भी ज़िक्र है।
हाँ उसका भी ज़िक्र है उसमें ऐसी कई स्टोरीज उसमें है।
अच्छा।
जी।
ठीक है। आ, आते हैं साल 2001 में ठीक है?
जी जी।
और साल 2001 में 13 दिसंबर के दिन दिल्ली में संसद भवन पे एक हमला होता है।
जी जी।
और बहुत आ, ये समझ में आता है कि देश की सुरक्षा कर की का ज़िम्मा लेने वाले लोग जहाँ बैठते हैं वो भी जगह सुरक्षित नहीं है क्योंकि पुलिस अधिकारी और स्क्रीनिंग करने वाले लोग प्लस इंटेलिजेंस एजेंसीज का जो फेलियर बहुत चीज़ सारी चीज़ें एक साथ समझ में आती हैं वन बाय वन खुल के आती हैं। और इसको इस घटना के अनफोल्ड होने के बाद इस घटना के आफ्टर मैच इस घटना का जब भी आफ्टर मैच चल रहा था उसमें Mazhar Farooqui एक फैसला लेते हैं कि यार क्यों ना कार अपनी यूपी की विधानसभा या सचिवालय में घुसा के देखा जाए कि कोई रोकता है या नहीं। और उस दौरान अधिकारियों से भी बात होती है अधिकारी बोलते हैं कि सब सही है। फिर अधिकारी आप बताते हैं कि नहीं नहीं साहब हम तो गाड़ी अंदर तक घुसा के ले गए कैसे बोल रहे हैं आप सही है? हुआ क्या था? गाड़ी आपने घुसाई विधानसभा या सचिवालय के अंदर पूरी कहानी बताइए प्लीज़।
इसका काफ़ी साल हो गए तो ठीक से मैं याद नहीं लेकिन हाँ ये बात सच है कि हम लोग वहाँ पर एक मारुति थी सेकेंड हैंड तो उसको जब ये खबर छपी कि इस हम लोगों ने पूरी सुरक्षा अपनी वो कर दी है और बाकायदा उन्होंने कहा कि परिंदा भी पर नहीं मार सकता। तो अपनी हम कार लेके चले गए अंदर और उन्होंने फोटोग्राफ वोटोग्राफ खींची और कहा कि देखिए विधानसभा के अंदर, विधानसभा के अंदर ले गए कार,
कहाँ ले गए? यूपी विधानसभा। कहाँ तक कहाँ तक लेकर गए?
अंदर तक ले गए, पूरा चक्कर लगा विधानसभा के अंदर और किसी ने कुछ नहीं रोका। वो पुलिस वाले वो मूंगफली खा रहे थे और ये उस वक्त जबकि हाई अलर्ट था। तो हम कार लेके गए अंदर, हम लोगों ने फोटोग्राफ खींची कार की और ये कहा कि इस कार के अंदर कुछ भी हो सकता था। तो जब ये खबर हम लोगों ने छापी तो उसके बाद ये उन्होंने कहा कि नहीं, हम लोगों ने जो है आपको पहचानता होगा वो गेट वाला और अब जो है आपको आपने दिया होगा, इस तरह की बातें बताई, जबकि ऐसा कुछ नहीं था।
कहाँ दिया होगा?
फिर उन्होंने कहा कि हम लोगों ने सुरक्षा इतनी बहुत वो कर दी है और अब जो है फुल प्रूफ हो गया है। तो आई थिंक उसके एक साल बाद हम फिर अपनी कार उसी दिन फिर लेके चले गए वहाँ पे। कार का हमें कलर पेंट हो चुका था क्योंकि उस वक्त मैं कार तो हुई थी, उसका पेंट दूसरा हो गया था। तो फिर उन्होंने वही घटना करी और I don't know अभी क्या हाल है वहाँ पे, लेकिन सुरक्षा के लिहाज से जो होना चाहिए वो मुझे लगता है कि कमी, काफ़ी कमी है। अब I don't know क्या सीन है वहाँ पे।
कि वो फिर से जाना चाहेंगे?
आई वुडंट माइंड, हम कोशिश कर सकते हैं इसको। तो हालांकि उसको देखने के बाद और मेरे ख्याल से चौकस हो जाए वो।
मैं अभी केस की बात करने वाला हूँ जो काफ़ी चर्चा में रहा। वो गुजरात में आ, एक के बाद एक कई सारे एनकाउंटर्स के केस सामने आए थे। तुलसीराम प्रजापति आपका सोहराबुद्दीन शेख का एनकाउंटर और इशरत जहां का एनकाउंटर। आपने अपनी किताब में इशरत जहां एनिग्मा नाम से एक चैप्टर साइट किया है। आ, इस चैप्टर के बारे में, इस चैप्टर पे हम जब बात करें तो आप उस समय टाइम्स ऑफ इंडिया में थे, साल 2004 की बात है।
जी जी।
और इशरत जहां जिन एनकाउंटर्स का मैंने नाम लिया, इस पर एक धड़ा ये कहता है कि ये लोग आतंकवादी थे या ये लोग प्लॉटर्स थे, लेकिन एक धड़ा कहता है कि नहीं, ये सारे फेक एनकाउंटर्स थे, झूठा एनकाउंटर था, स्टेज्ड एनकाउंटर था। इन लोगों की आइडेंटिटी पे भी अलग अलग सवाल उठाए जाते हैं। साल 2004 में जब आप अपने टाइम्स ऑफ इंडिया के स्टंट के दौरान आप इस घटना पे रिपोर्ट कर रहे थे, तो पहले तो मैं ये समझना चाहूँगा कि एक लखनऊ में काम करने वाले पत्रकार को गुजरात में हुए एनकाउंटर का असाइनमेंट कैसे मिलता है, वो असाइनमेंट किस ब्रीफ के साथ आपके पास आया था, क्योंकि एडिटर हमेशा स्टोरी देता है तो वो ब्रीफ आपको देता है कि इस पर ये चीज़ें फॉलो करनी है, फिर आप नहीं फॉलो करते हैं तो एडिटर आपको थोड़ी समझाइश देता है, इस तरह की चीज़ें होती हैं अमूमन तौर पर। तो ब्रीफ क्या था उस स्टोरी को पाने का, फिर उस स्टोरी को आपने अप्रोच कैसे किया, फिर आपकी डीजी वंजारा से फ़ोन पे बात होती है और डीजी वंजारा आपको एक ब्रीफ देते हैं कि इशरत जहां ने ये किया था इसलिए और इससे हमारा मुठभेड़ हुआ। और फिर आप लखनऊ जाते हैं उस होटल में, सॉरी अयोध्या के उस होटल में जाते हैं, लखनऊ का होटल था, ओके ओके हाँ, लखनऊ के उस होटल में जाते हैं जहां रिपोर्टेडली एलिजेडली इशरत जहां रुकी हुई थी और उसके बारे में कहा जाता है कि वो अयोध्या पे अटैक करने के लिए आर्म्स प्रोक्योर करने गई थी वहाँ पे।
लखनऊ के होटल।
स्टोरी के असाइनमेंट से लेकर उसके आखिरी हिस्से तक जहाँ पर आपकी ये कहानी ये छः सात पेज का चैप्टर ख़त्म होता है। क्या है? प्लीज़।
तो इशरत जहाँ का जैसा आपने सही कहा गुजरात का केस था और कोई कनेक्शन नहीं था लखनऊ से लेकिन जब ये बताया गया गवर्नमेंट ने कि पुलिस वालों ने कि इशरत जहाँ लखनऊ आई थी हथियार लेने के लिए लखनऊ लोग कबाब लेने आते हैं हथियार लेने तो कोई नहीं आता। Lucknow is never known to be a place to buy weapons. तो ये बात समझ में आई नहीं हमको कि लखनऊ क्यों आएगा मतलब उल्टे बात बरेली को कोई आदमी बॉम्बे से लखनऊ आएगा हथियार खरीद करके जाएगा Gujarat. It didn't make sense to be. फिर मैं कहा चलो चेक कर लेते हैं। और चूँकि ये लखनऊ की बात थी हम लखनऊ के अखबार में काम करते थे और जो होटल था वह बिल्कुल मोहल्ले में था तो हम गए वहाँ पता करने के लिए कि ये इशरत जहाँ यहाँ पे आई पर किसी ने उनको पहचाना नहीं।
फ़ोटो लेकर गए थे आप?
फ़ोटो लेके गए थे।
वही फ़ोटो जो हर जगह चलती है अभी वायरल होती है।
जी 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 जी। तो अब हो सकता है वो आई थी कि नहीं आई थी मुझे मालूम नहीं। पर मैंने फ़ोन किया वंजारा साहब को तो उन्होंने बताया कि जो है
नहीं नहीं यहाँ पर एक डिटेल छूट गई शायद आपसे। आप, आपने लिखा है कि होटल वाले ने बताया कि नहीं इशरत नाम से नहीं आयशा नाम से कोई ज़रूर आया था।
जी जी जी। अब इतने साल हो गए थे हमें एग्जैक्टली याद नहीं किताब को भी हमको लिखे हुए थोड़ा वक्त हो गया प्रिंट अभी हुई है। तो सही कह रहे हैं आप यही आशा ही बताया था उसने। तो फिर उन्होंने बात की मिस्टर वंजारा साहब तो उन्होंने बताया कि नहीं जो लश्कर है उसका लखनऊ जो है वो एक ट्रांजिट का हिस्सा है हथियार कुछ कुछ उन्होंने बताया थ्योरी उन लोगों को।
आपने डीजी बंजारा को क्या सीधे
हमने फ़ोन किया था उनको ऑफ़िस से उनको फ़ोन किया था और बताया हमने कि टाइम्स इंडिया से बोल रहे हो पूछा हमने कि भाई ये जो इशरत जहाँ वाला केस है और आप बता रहे हैं कि लखनऊ है लखनऊ क्यों आई थी ये? थोड़ा इस पर और इलेबरेट कीजिए। तो उन्होंने जो बताया हमको तो क्या होता है कि as a journalist we reach out to people to get their quotes और अगर कोई आदमी हायर अथॉरिटी में तो आप एक्सपेक्ट करेंगे सच बोलेगा आपसे। अच्छा वहाँ पर इशरत जहाँ का तो पक्ष है नहीं तो बंजारे का पक्ष है। हमने तो अपना काम किया हमने उनसे बयान लिया और हमने छापा बल्कि उन्होंने स्टोरी भी कह रही कि, कि क्यों लश्कर के लोग लखनऊ आ रहे हैं सब चीज़ें लिखी हम लोगों ने। पर इन हिंडसाइट हमें लगता है कि और जैसे वंजारा साहब को ट्रैक रिकॉर्ड था कि उसमें सही बात नहीं बताई गई हम लोगों को और जर्नलिस्ट के साथ ऐसा होता है कि they get misled और हम सिंसियरली बिलीव करते हैं कि इस पर्टिकुलर स्टोरी में जो सही कहानी थी वो नहीं आई क्योंकि उसमें सीबीआई ने भी क्वेश्चन रेज किए और इस केस को लेकर तमाम जो लीडर्स थे वो अरेस्ट भी हुए और क्या क्या कहानियाँ हुई।
तो आप आपको क्या लगता है? आपका हंच क्या कहता है इशरत जहाँ केस को लेके? कौन आप आप I am sorry to ask you मतलब you are a very senior person लेकिन आ, आ, उस समय आ, आप मतलब आपके रिपोर्टिंग मैनेजर कौन थे आपके ऑफ़िस में? किनको रिपोर्ट करते थे? सीधे संपादक कोई क्या कि कोई डेस्क का हेड था डेस्क रिपोर्टर था उसको आप रिपोर्ट करते थे डेस्क एडिटर जो होता है।
हाँ हमारे वहाँ पे लखनऊ टाइम्स सेक्शन में उन्होंने स्टोरी कैरी की थी। उस वक्त लखनऊ टाइम्स जो था वो इतना फ्रिवलेस नहीं था मतलब I don't say frivolous लेकिन उसमें हार्ड न्यूज़ भी आती थी।
अच्छा।
तो उस वक्त हम लोगों ने कैरी की थी स्टोरी।
वो स्टोरी वहाँ कैरी हुई थी। अच्छा कोई बैकलैश?
बैकलैश तो नहीं लेकिन हमको ये बताया गया था कि ये क्या नाम है उसके बाद एक और केसेस हुए थे इसी तरह के एक गोमती नगर में इनकाउंटर हुआ था जिसमें कि चार पांच लोग मार दिए गए थे और बताया गया था कि ये लोग अयोध्या जा रहे थे अटैक करने के लिए। तो उसमें एक चीज़ बड़ी ऑड लगी है हमको, अब हमें नाम नहीं याद लेकिन एग्जाम्पल दे रहे हैं कि पुलिस ने बताया कि ये नाम एग्जाम्पल के लिए कोट कर रहे हैं ना कि बताने के लिए, कि अमजद, राशिद, जाहिद और फजल ये लोग जो हैं ये जा रहे थे अयोध्या में अटैक करने के लिए और इनको इनकाउंटर करके मार दिया गया। तो बड़ा कोइंसिडेंस था कि इसी नाम के लोग, इसी एज के लड़के कुछ दिन पहले अलग अलग शहरों से उठाए गए थे। तो हमने कहा चलो मान भी लेते हैं कि एक कोइंसिडेंस है, वन इन बिलियन चांस है कि जाहिद जिसको उठाया फलानी जगह से, अमजद जिसको उठाया वहाँ फलानी जगह से, मान भी लेते हैं कि ये आप जो कहना सही है, तो वो ये लोग किस जेल में हैं? तो हम लोगों ने स्टोरी कैरी की थी close encounters of the unheard kind, Times of India में, unheard kind, हाँ।
Close encounters of the unheard,
तो ये हम लोगों ने स्टोरी लिखी थी इसके बारे में, क्योंकि अगेन जैसे हमने कहा कि और जो परंपरा रही है हमारे देश के अंदर इनकाउंटर्स की, और सिर्फ हम लोग नहीं कहते, यू नो तमाम बॉडीज़ इसके बारे में क्वेश्चन उठाती हैं। तो हम लोग को ये बताया गया कि भाई वो जो थे क्रिमिनल थे, उनको मार दिया जाना चाहिए, सही था। आई बेग टू डिफर। अच्छा, अगर मान भी लेते हैं कि आपने, आप बन गए जज एंड जूरी एंड एग्जीक्यूशनर, आपने मार भी दिया, लेकिन अगर आप उसको ऐसा प्लान दीजिएगा कि अयोध्या जा रहे थे, तब क्या होता है, देश का माहौल ख़राब हो जाता है। एक कम्युनिटी को लोग टारगेट कर लेते हैं कि अरे ये
community wise targeting होती है जो कि हुई भी है।
हाँ वो जी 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 तो वो हमें लगा कि सही रिपोर्टिंग नहीं थी। उसी दौरान हमें याद है कि कुछ लड़के थे फ़लस्तीन के, वो लखनऊ यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे, तो उनको अरेस्ट किया गया और बताया गया कि हमास के आतंकवादी हैं।
दो जॉर्डेनियन और एक फिलिस्तीनी लड़के को।
हाँ हाँ, और जब वो कोर्ट गए तो उनको लोगों ने, वकीलों ने मारा और सब कुछ पीटा क्या की। और उस और, और जो हमें याद है, जो उस वक्त चार्जशीट फाइल की गई थी या जो भी उसको कहते हैं, उसमें लिखा था कि ये लोग जो हैं लड़कियों से चैटिंग करते हैं और चैटिंग करके ये इनका प्लान था कि लड़कियों से दोस्ती करते और दोस्ती करने के बाद कुछ नाइन इलेवन टाइप का अटैक कर देते, मतलब दिस इज स्पेकुलेटिव। और बाद में पता लगा कि लड़कों को कोई वास्ता नहीं था किसी चीज़ से, उनको छोड़ा भी गया, अपोलोजाइज भी किया गया था। लेकिन उस वक्त क्या होता है कि अब आज भी ऐसे ही हो रहा है अनफॉर्चुनेटली, जब किसी को अरेस्ट करते हैं लोग तो आतंकवादी है और ये है वो है, और बाद में पता लगता है कि भाई कुछ नहीं था। कई बार ऐसा होता है कि होते हैं केसेस, लेकिन उमूमन देखा गया है और जो हमारा कन्विक्शन रेट है उससे ही जाहिर होता है कि
अरेस्ट वर्सेस कन्विक्शन का जो रेट होता है।
तो ये लगता है कि ये सही नहीं है। अच्छा, होता क्या है कि जब एक नैरेटिव बन जाता है कि साहब आतंकवादी थे तो ये थे, तो वो कोर्ट में बेचारे पीट दिए गए, वकील भी उनको नहीं मिला। तो इशरत जहाँ के भी केस में हमने चूँकि उस पर ज़्यादा इन्वेस्टिगेट नहीं किया टू बी फेयर, लेकिन जितना पढ़ा हमने और जो उस ज़माने के कोर्ट के ऑर्डर्स थे, सीबीआई के होते, तो उसमें भी लगता है कि शायद उसके साथ इंसाफ नहीं हुआ।
और आपकी रिपोर्टिंग पर आप यूपी एसटीएफ गुस्सा भी हुई थी आपसे, आपको ये बताया गया।
हमको ये बताया गया था कि वो जो है खुश नहीं है और ये है वो है तो अब एज अ जर्नलिस्ट हमारा कोई एजेंडा तो होता नहीं किसी का किसी का नहीं होता। अदर I am thinking कि अगर मेरा नाम Mazhar Farooqui ना होता मुकेश कुमार होता तो शायद ये बात ना होती। I am thinking maybe I am wrong लेकिन ये दिल में दिमाग ये ध्यान आता है आपके आपके।
लेकिन क्या Mazhar Farooqui ऐसा सच में सोचते हैं कि is he being targeted because is और has he been targeted in his past because of religious identity?
आपको आपको हम एग्जांपल देते हैं कि 20 साल से हम जो है दुबई में हैं right I mean I report on Dubai issues हमारा कोई वास्ता नहीं है इंडियन पॉलिटिक्स से। I am far remove from what is happening there Covid के दौरान क्या हुआ कि अच्छा यूएई में जो कानून है वो बहुत सख्त है। वो कानून which is against hate and अगर आप किसी मज़हब को मजाक उड़ाते हैं चाहे वो क्रिश्चियनिटी हो चाहे हिंदुज़म हो तो आपको कोई बख्शेगा नहीं। अरब लोग जो कि अगर कुछ कमेंट कर देते हैं हिंदुज़म के ख़िलाफ़ तो उनके खिलाफ एक्शन लिया जाता है। लॉ बहुत फेयर है। तो दो ये कोविड के दौरान क्या हुआ कि कोई लड़का जॉब के लिए आया दुबई में उसने नौकरी की अर्ज़ी दी तो कंपनी के एचआर ने उसको ईमेल लिखा उसका नाम शायद अब्दुल्ला या कुछ नाम था। Why do you need a job go to Shaheen Bagh you'll get free biryani in one thousand rupees
जी, कोई गोखले था व्यक्ति जिसने ऐसा कमेंट किया था, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो।
हाँ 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 तो ये तो खबर है ना एक अखबार के लिए। इसमें कोई वो तो है नहीं। तो जब हमने उनको फ़ोन किया तो वो बोले नहीं नहीं ऐसा मिल रहा है। तो हमने कहा भाई ये बताइए I mean how can you say this तो जब उन्होंने ऐसी रिपोर्ट करी और इन लोग के ख़िलाफ़ और कई बार ऐसा हुआ कि इन लोग खुद ही एक लड़की थी दिल्ली की वो एक लॉयर है और उसके ख़िलाफ़ लोगों ने कुछ थ्रेट वेट दिया। तो उसने हम लोग को रीच आउट किया कि स्वाति खन्ना वो यहीं पे रहती है दिल्ली में।
स्वाति खन्ना। और किसी त्रिलोक सिंह नाम के शेफ ने उनके फेसबुक के खिलाफ फेसबुक पे पोस्ट लिखी,
जी जी। हाँ तो क्या होता है कि लोग मीडिया को रीच आउट करेंगे ना कि हमारे साथ ऐसा हो रहा है पुलिस को रीच आउट करते हैं तो हम लोगों ने पता किया तो ये मालूम चला कि ऐसा ऐसा हो रहा है तो हम लोगों ने खबर लिखी तो उनके खिलाफ एक्शन हुआ। तो वो एक्शन उनकी करनी से हुआ
जो उन्होंने किया
जो उन्होंने किया। अच्छा कई बार एक एक कोई साहब थे वो किसी चीफ मिनिस्टर को धमकी दे रहे थे उनको रिपोर्ट कर दिया गया तो हम लोगों ने खबर लिखी उसके ऊपर हाँ कि ये ऐसा ऐसा हो रहा है।
केरल के सीएम को।
ये जस्ट लाइक रूटीन स्टोरी ना कि उसको इन्वेस्टिगेट किया कुछ नहीं किया जस्ट लाइक अ सिंपल स्टोरी तो कुछ एक अखबार है पब्लिकेशन है जिनका जिनके बारे में हम कम ही कहें तो बेहतर है। उन्होंने लिख दिया है कि Mazhar Farooqui is getting our Hindu brothers arrested and also executed also मतलब ऐसा लिख दिया उन्होंने। तो जो कि कॉमिकल भी बहुत था और और उन्होंने सब प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया। फिर जो तमाम ट्रोल्स थे उन्होंने एक विशेष कैंपेन लॉन्च किया और और रात दिन जो है हमारे ख़िलाफ़ इस तरह की बात।
और आपके परिवार को आपको सबको धमकियाँ दी गई और आपकी बेट आपकी दोनों बेटियाँ इस समय यहाँ पे थीं इंडिया में थीं।
परिवार जी हमारी बेटी बॉम्बे में पढ़ी थी और उसको धमकी दी कि मैं father I mean he passed away last year अब वो बेचारे एटीज़ में थे उनको फ़ोन करके कोई कहे इस तरह की बात। और जो लोग के वेरीफाइड अकाउंट्स थे और जिनको बड़े बड़े लोग फॉलो कर रहे थे वो ऐसी बात कह रहे हैं कि you know any she ready for a small operation this is her address और इनको जो है मार देते हैं and you are on our your daughters are on our your family on our hit list तो क्या होता है ना कि आपको थोड़ी फ़िक्र हो जाती है। और ये जो ये कहता है कि हम डरते नहीं हम निडर है वो हमें लगता है कि शायद झूठ बोलता है सब लोग डरते हैं। फैमिली को लेके हर आदमी जो है वो थोड़ा वो हो जाता है। तो हम लोग भी like I was worried about their safety I wouldn't lie so I I flew them back लेकिन ये अफसोस हुआ देख करके कि बॉम्बे प्रेस क्लब ने बाकायदा स्टेटमेंट जारी किया हमारे फेवर में कि भाई ये गलत हो रहा है। लेकिन आई एक्सपेक्टेड मोर सपोर्ट कि कोई खड़े होकर कहे कि यार ये इसको छोड़ो।
जहाँ आप काम करते थे वहाँ से भी आपको सपोर्ट की अभिलाषा थी।
वहाँ से भी नहीं मिला। अच्छा दूसरा क्या हुआ कि जो पाकिस्तान का पब्लिकेशन है उनको मिल जाता है मौका। वो ऐसे चीज़ों को खबर देख के और मिर्चा लगा के चलाने लगते हैं कि ये देखो मुसलमान हाँ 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 हाँ।
इंडियन मुस्लिम का प्रोसिक्यूशन हो रहा है प्रोसिक्यूशन हो रहा है विदेश में टाइप की लाइन पकड़ते हैं वो।
तो वो उस तरह की खबर जी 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 तो वो उनको तो चाहिए इस तरह का you know मसाला चाहिए।
मसाला।
तो उन्होंने उसको खूब नमक मिर्च लगा के चलाया खबर इस तरह की। उनके भी ट्रॉल्स थे जो तो ये सब बहुत I don't not ask for this ये हमारा काम नहीं है कि सब चीज़ों में पड़े हम।
आपको मतलब आपने लिखा है ना कि आपके सोशल मीडिया अकाउंट्स आपका ईमेल भरा रहा उस तरह की धमकियों से।
धमकियों से भरा उसके बाद क्या नाम उन्होंने ये किया कि टैग करना शुरू किया अथॉरिटीज़ को यूएई के अंदर कि ये एक अवार्ड मिला था उनको बिपिन रावत साहब ने दिया था उनको तो आर्मी चीफ थे तो वो पत्रिका का अवार्ड होता है कुलिश
हम्म। अच्छा।
तो वो हमको मिला था। उनकी पिक्चर डाल करके देखिए साहब बिपिन रावत के साथ या ऐसा एक आदमी खड़ा हुआ है मतलब क्या बकवास है ये you know it's ridiculous हाँ हम एक बार गए थे ताइवान किसी ताइवान गए थे हाँ किसी प्रेस ट्रिप में।
इस तरह की चीज़ें कही गई आपको। ताइवान।
तो पिक्चर थी फेसबुक के ऊपर हमारी। तो ताइवान को उन्होंने तेहरान कर दिया।
तेहरान।
हाँ फोटोशॉप करके वो ये देखिए Mazhar Farooqui तेहरान में है ये तो इस तरह की चीज़ें।
ईरान का काम कर रहा है टाइप का इस तरह का नैरेटिव बनाने की कोशिश।
हाँ जी जी जी।
ठीक है ठीक ठीक।
तो इतनी लोगों पर फुर्सत है और इतना दिमाग लगाते हैं कोई अच्छे काम में लगाएँ। तो ये देख के अफसोस हुआ। और क्योंकि हम लोग हम क्या सभी जर्नलिस्ट जो होते हैं I don't know अब तो बड़ा टर्म सुनने में आ गए जब नहीं सुनते कभी गोदी मीडिया वगैरह हम लोग ने नहीं सुना था जब यहाँ पे थे।
लेकिन जर्नलिस्ट का कोई धर्म नहीं होता, कोई धर्म नहीं होता। हमारे खबर से तमाम तरह के लोग बंद हैं, अरेस्ट हैं, डिपोर्ट हो गए। नौवेरा शेख एक लेडी थी जिन्होंने तमाम प्रोपेगेंडा कैंपेन किया। एक पाकिस्तानी था जो कि मर चुका था और फिर ज़िंदा होकर लोगों को लूट रहा था। कौम मिर्ज़ा एक आदमी था जो कि ब्रिटिश शोएब शेख की, ऐसे बहुत से।
शोएब शेख की बात कर रहे हैं आप।
लेकिन ये कहना कि जी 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 जी
We will come to that. अभी इस इसको पूरा कर लेते हैं कि हम बात कर रहे थे कि क्या जब आपने कहानी बताना शुरू किया कि क्या आप रिलीजियस आइडेंटिटी के आधार पे पर आपको निशाना बनाया जा रहा था।
जी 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 जी।
आपने ये कहानी कहानी सुनाई पूरी जो आपकी आप बीती है आपकी।
अच्छा, होता क्या है कि अगर आप वहाँ बहुत फास्ट लाइफ है दुबई के अंदर और जो सपोर्ट सिस्टम आपको मिल जाता है इंडिया के अंदर, फिर हम फिक्र भी होती है कि भाई हम जा रहे हैं, ऐसा ना कोई कुछ कर दें, इस तरह की चीज़ें। और क्या होता है कि आपको मालूम है कि कोई ना कोई ल्यूनेटिक आदमी हो सकता है जो कुछ कर सकता है, you know, family आपकी है, बच्चे हैं, तो फिक्र हो जाती है।
अच्छा Mazhar जी, दुबई की आप फास्ट लाइफ की बात कर रहे हैं, क्या फास्ट लाइफ इतनी फास्ट है कि वहाँ पे मतलब चाइना के लोग इंडिया के लोगों को बंधक बना लें वो भी दुबई में, ऐसा हो जाता है क्या?
देखिए, दुबई को रैंक किया गया है safest city in the world. वहाँ के ऊपर कोई आपको रात का दो बजे घूमिएगा कोई परेशान नहीं करेगा, आप बिल्कुल सेफ़ हैं, कोई आपके घर में नहीं आएगा। क्या हुआ था कि साइबर स्लेवरी एक बहुत बड़ी इशू थी और ये हो रही थी कंबोडिया में और म्यांमार में, जहाँ भारत मुल्क के लोगों को साइबर क्राइम्स कराए जाते थे। तो वहाँ पे क्रैकडाउन हुआ और इन लोगों ने अपना बहुत बड़ा ऑपरेशन मूव कर दिया यूएई के अंदर। और ये बहुत अफसोस की बात थी कि हमारे नौजवान लोग जिनसे हम लोगों जिनसे हमने बात भी करी, वो हमसे उन्होंने बताया कि हम चाहते थे कि आर्मी ज्वाइन करें और चाइना से लड़ें, और आज हम चाइना के लिए काम कर रहे हैं अगेंस्ट our Indians. तो ये एक बड़ा हम लोगों ने स्कैम अनकवर किया जिसमें कि हज़ारों की तादाद में इंडियन ओरिजिन के लोग, वो
एक ऑफिस स्पेस में बंद किया गया था उनको।
एक नहीं मल्टीपल ऑफिस स्पेसेस थी।
अच्छा। हाँ।
तो कई लोग तो बंद थे जो जा नहीं सकते थे बाहर, इनका पासपोर्ट रख लिया गया था, और कई लोग जो थे वो विलिंगली काम कर रहे थे, खुशी खुशी कर रहे थे काम, क्योंकि उनको पैसे मिल रहे थे। और इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ को हमने किताब में नहीं लिखा और जो हम चाहते हैं कि लोग समझें आपके उसके माध्यम से, वो ये कि बहुत से लोग चाहते हैं कि इंडिया से हम चले जाएं बाहर, कनाडा चले जाएं या कि यूके चले जाएं। तो बहुत सी एजेंसीज हैं, रोग किस्म की एजेंसी उनको टारगेट करती है, कहती है कि भाई तुमको जाना है कनाडा, लेकिन तुम्हारे पास इतने पॉइंट्स नहीं है, तुम जा सकते हो यहाँ से, तुम्हारी सैलरी नहीं है, तुम्हारा प्रोफाइल ऐसा नहीं है, तो तुम दस लाख रुपया दो, हम तुमको ले जाएंगे कनाडा, लेकिन after one year, in this one year I will pay you back fifty percent of the money, पाँच लाख तुम्हें दे देंगे, और उस बीच में तो प्रोफाइल हम मिलकर देंगे ताकि तुम चले जाओ कनाडा।
सैकड़ों की तादाद में, सैकड़ों मीन्स सैकड़ों, ये खेप लेके लोगों को जाते हैं दुबई या दूसरी इस तरह की कंट्री में। वहाँ पे इनको कहते हैं काम करो चाइनीज़ गैंग के साथ। वहाँ चाइनीज़ गैंग को पैसे देते हैं, ये इनको रहने को मिल गया, पैसा मिल गया, ये आराम से रह रहे हैं। अब इनका जो आईडी है, जो इनका आईडी है, उसके तहत इनको दिखाया जाता है एक बड़ी कंपनी के अंदर मैनेजर या बड़ी पोस्ट दिखा दी जाती है, और फिर इनके अकाउंट में डालते हैं पैसे इन लोग तीस हज़ार पैंतीस हज़ार की, ये हमारी कंपनी में मुलाजिम है और इनकी तनख्वाह तीस हज़ार है, पच्चीस हज़ार है, तीस जो भी बड़े पहले। हालांकि उनको तीन हज़ार मिला चाइनीज़ के साथ। अब क्या हुआ, एक साल के अंदर चूँकि ये रह रहे हैं यूएई के अंदर या दूसरी कंट्री के अंदर, they become eligible for bank loans and credit cards. तो इनके नाम से बैंक से लोन लिए, क्रेडिट कार्ड्स उठाए। अच्छा, इस बीच में इनका चूँकि प्रोफाइल ऐसा बन चुका है, उस पर कुछ चले गए कनाडा। लेकिन अगर ये लौट के आ रहे हों इंडिया और उन्होंने धोखे से फ्लाइट पकड़ ली एमिरेट्स की, इत्तिहाद की, किसी चीज़ की, तो वो अरेस्ट हो गए, क्योंकि उनके नाम पे उनको मालूम ही नहीं।
उनके नाम पे लोन फ्रॉड चल रहा
तो ऐसे बहुत से केसेस सुनने में आते हैं। तो प्लीज़ जो भी लोग इस प्रोग्राम को देख रहे हो, you should be very careful about this. इसके बारे में इतना नहीं लिखा है हमने, पर मैंने आपको बताया इसके बारे में।
ओके, मतलब और समय समय पे टिप मिलने पे या इस तरह के इंटरसेप्ट करने के बाद एजेंसी उस तरह से काम भी करती होंगी कि समय की तेज़ी से इन इस तरह के रैकेट को बंद किया जाए। क्योंकि उसमें इस लेवल का फ्रॉड ही नहीं एक, एक, एक बड़े स्तर का मसल पावर भी इन्वॉल्व होता ही होगा जो इतने लोगों को बंधक बनाए रखने में या कॉन्टिन्यूसली प्रेशर ग्रुप में बनाए रखने में काम आता होगा I guess.
और बहुत अजीब गरीब इनका सिस्टम था कि एक मिलियन डॉलर या दिरहम हो जाते हैं, सबको उठ के ताली बजानी है और थम्स अप देना है, और नहीं दोगे तो फाइन होगा आपके ऊपर। तो ये जो जो मोटिवेशन था, जो लोगों को इनकरेज टीम स्पिरिट थी, वो शायद आपके Lallantop में नहीं होगी जो उन लोगों की थी। सब एक दूसरे को बैकअप कर रहे हैं और वो कर रहे हैं, चीयर अप कर रहे हैं। तो वो बहुत गजब का उनका साहब का। और बाकायदा उनमें कैटेगरीज थी कि कौन आदमी, तो what these people are doing the bank data from around the world, data को हार्वेस्ट करते हैं कि अगर इनको मैसेज भेजनी है तो क्या मैसेज भेजेंगे, किसी को भेजनी है पढ़ा लिखा आदमी उसको क्या मैसेज भेजेंगे, किसको भेजनी है डिजिटल अरेस्ट के लिए, अगर कोई रिटायर्ड आदमी उसको इस तरह की भेजनी है मैसेज, हाँ हाँ हाँ, तो वो बाकायदा एक टीम है जो साइंटिफिकली इसको देखती है।
बूढ़ा है तो उसको वीडियो कॉल पे परेशान करो।
ये बहुत बड़ा इशू है, ये छोटा इशू नहीं है। और आप देखिएगा कि साइबर क्राइम का सुनामी सुनामी आने वाला है इंडिया के अंदर। मैं आपसे कह रहा हूँ, सुनामी आने वाला है साइबर क्राइम का।
ओके अब हम लोग बात करते हैं कश्मीर पे। एक चैप्टर है आपका ग्रेट कश्मीर ब्लफ। आ, साल 2022 की बात है। 19 में अगस्त के महीने में 5 अगस्त के आसपास कश्मीर में धारा 370 को अनुच्छेद 370 को निष्प्रभावी किया जाता है। उसके बाद कहा जाता है कि स्टेट को स्टेबल करने के लिए ज़रूरी है। उसके बाद साल 2022 में मार्च के महीने में Mazhar Farooqui और अपने कुछ परिचितों के साथ कोट एंड कोट परिचितों दोस्तों के साथ कश्मीर की यात्रा पे आते हैं। अपनी किताब में Mazhar Farooqui लिखते हैं कि आ, जो मैं लब्बो बता रहा हूँ मैं कोट नहीं कर रहा हूँ कि एक बालाकृष्णन नाम बालाकृष्ण नाम के व्यक्ति पे दबाव बनाया गया कि वो यूएई के लोगों की और बाहर के लोगों की ट्रिप ऑर्गेनाइज करे कश्मीर में ताकि वहाँ पर इन्वेस्टमेंट आ सके इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली दिखाया जा, जा सके कश्मीर को। आ, उस पर एजेंसीज़ का दबाव था और 36 लोगों का डेलीगेशन आता है और फिर अपनी किताब में Mazhar Farooqui ये लिखते हैं कि आ, ये जो पूरा कैंपेन था ये डेलीगेट्स के डेलीगेट्स के रिएक्शंस जितने भी डेलीगेट्स आते हैं उनके रिएक्शन इस पूरे कैंपेन के एजेंडे को इस कैंपेन के मोटिव को धता बताता हुआ दिखता है। मार्च 2022 में कश्मीर की आपकी यात्रा में हुआ क्या था?
जी जी जी। सो, क्या हुआ था कि एक प्राइवेट जेट के अंदर बैठ के हम कश्मीर गए और हमारे साथ कुछ लोग थे और जिन साहब का नाम लिया वो उसको लीड कर रहे थे।
किसकी तरफ़ से फ़ोन आया था कि कश्मीर चलना है आप लोगों को?
सो, जैसे हमने किताब में लिखा कि एक बिजनेसमैन है तो एक्चुअली मैं एक्सपो हुआ था दुबई के अंदर।
जी।
एक्सपो के दौरान 2020 में कोविड के हो गया इसके उसके तुरंत बाद फिर हुआ था।
2020 में।
तो वहाँ के ऊपर सब स्टेट से लोग आए थे और इन्वेस्टमेंट सीख कर रहे थे अपने स्टेट्स के लिए एक अच्छी बात है। कश्मीर के अंदर इन्वेस्टमेंट जो है थोड़ा मुश्किल है मुझे लगता है। मतलब हालाँकि लोगों ने किया है लेकिन इतना आसान भी नहीं है।
कंपैरेटिवली डिफ़िकल्ट है।
डिफ़िकल्ट है लेट्स बी ऑनेस्ट तो ये जो बिजनेसमैन है इनको भी कहा गया कि आप इन्वेस्टमेंट वगैरह लाइए तो उन्होंने एक एमओयू साइन किया कि हम इतने मिलियन का इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। लेकिन उसके बाद इनसे कहा गया कि आप जो है लेके आइए लोगों को डेलीगेशन लेके आइए मराठीज़ का। तो एक जहाज़ के अंदर प्राइवेट जेट जो कि अपने आप में हम पहली बार बैठे तीस पैंतीस लोग थे। तो हम लोग कश्मीर पहुँचे और जब जहाँ जब पहुँचे तो हम लोग को पता लगा कि हम लोग एक इन्वेस्टमेंट समिट के हिस्सेदार हैं। जबकि जो बाकी लोग थे उसमें से कोई इन्वेस्टमेंट करने की ज़्यादा लोगों की इन्वेस्टमेंट करने की वो नहीं थी सलाहियत नहीं थी। शायद दो चार लोगों की रही होगी।
उसके बाद ये अनाउंसमेंट हुआ और सारे अखबारों में ऐड छपा हिंदुस्तान के। आप उस दिन का अखबार देखिएगा कि सत्तर हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट आ गया है कश्मीर के अंदर। कहाँ है वो इन्वेस्टमेंट अब तो कई साल हो गए ना। कहाँ है वो पैसे? Other than some groups that have invested in malls and some port लेकिन वो जो ग्रुप था उनके इन्वेस्टमेंट्स कहाँ है? अगर हमारी बात सही गलत है तो वो इन्वेस्टमेंट कहाँ है? अब तो काफ़ी वक्त हो गया ना उस बात का। तो वो हमें लगता है एक ऑप्टिक्स के लिए था, दिखाने के लिए दुनिया को कि भाई कश्मीर के अंदर सब कुछ ठीक है और इन्वेस्टमेंट आ रहा है। लेकिन कश्मीर की फ़िज़ा में हमको लगा नहीं कि इन्वेस्टमेंट जल्दी आ सकता है। बहुत अच्छी बात है क्या है टूरिज़्म इन्वेस्टमेंट हो होटल्स में हो। लेकिन अगर आपको अपना अब एक सिम कार्ड नहीं खरीद सकते वहाँ के ऊपर, हम वहाँ पे, हम एक ऊबर नहीं ले सकते, टैक्सी नहीं ले सकते वहाँ के ऊपर, तो इन्वेस्टमेंट कहाँ से आएगा?
और जो डेलीगेट्स गए थे पैंतीस छत्तीस लोग उनका क्या रिएक्शन था उस पूरे शिराजे को देख के?
शिराज़े को देख के वो था कि जब हम लोग आपको एग्जांपल देते हैं, जब हम लोग पहुँचे कश्मीर के अंदर तो हम लोग को बैठा दिया गाड़ी के अंदर, तो हुआ कि कश्मीर की कम से कम फ़िज़ा इतनी अच्छी है तो उसके कम से कम आनंद तो उठाए उसका। तो उसने शीशा खोलने की कोशिश की पीछे की, तो ड्राइवर ने कहा सर बीपी है। किसको बीपी है, तुम तो जवान आदमी हो। बोला नहीं वो शीशा बुलेट प्रूफ है। तो अगर बुलेट प्रूफ में आप घूम रहे हैं वहाँ के ऊपर तो इन्वेस्टमेंट कैसे हो सकता है? वो भी अच्छा, हम तो चाहेंगे इन्वेस्टमेंट आए कश्मीर के अंदर आए और, और बहुत इन्वेस्टमेंट पूरी दुनिया से आए, लेकिन कंड्यूसिव माहौल होना चाहिए उस तरह का इन्वेस्टमेंट के लिए। और इस पर्टिकुलर केस में I stand by my words कि उन लोगों से कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आया। अच्छा, उस दौरान क्या हुआ कि कोई एक समिट हो रही थी पाकिस्तान के अंदर ओ आई सी की, तो मीडिया ने ये स्पिन दिया कि देखिए साहब वहाँ समिट हो रही है ओ आई सी की और लेकिन यूएई जो है वो इंडिया के साथ है, जबकि वो डेलीगेशन यूएई का नहीं था।
कश्मीर में आए।
अगर हम लोग यहाँ से उठ के चले जाएं, फर्ज कीजिए क्या नाम है कजाकिस्तान, तो हम लोग का डेलीगेशन हुआ ना ये, it's not a India delegation.
हम्म। हम्म।
लेकिन वो इस तरह प्रोजेक्ट किया गया कि ये देखिए साहब गवर्नमेंट बैक्ड है।
हाँ मतलब ऑप्टिक्स के गेम ऑप्टिक्स के लेवल पे उसको बुनाया जा रहा था।
जी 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 जी। हालांकि इसको देख के जो तमाम लोग हैं वो खुश नहीं होंगे क्योंकि आपकी बहुत रीच है, लेकिन सो बी इट, जो सच है वो लिखा हमने। मैंने I don't have.
जो आपने लिखा है मतलब मैं तो उससे ही पूछ रहा हूँ मैं उससे बाहर जाऊँगा तो बात बहुत बार चली जाती है।
Ji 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 जी जी जी
आ, अच्छा आ, एक आपने शोएब शेख के बारे में भी बातचीत शुरू हो गई थी कि एन वाई टाइम्स ने साल 2015 में एक इन्वेस्टिगेशन पब्लिश किया। लेकिन उसके पहले ही आपने उस इन्वेस्टिगेशन को एक साल पहले साल 2014 में वो इन्वेस्टिगेशन आपने कर लिया था।
जी जी।
लेकिन आपने पब्लिक आपके पब्लिकेशन ने शोएब शेख की के उस पूरे कार्टेल का उस पूरे संगठन का नाम लेने से इनकार कर दिया था जिसके लिए जिस प्रकाशक के लिए जिस अखबार के लिए आप काम करते थे। उसने मना कर दिया था लेकिन एनवाई टाइम्स ने एक साल बाद नाम के साथ वही इन्वेस्टिगेशन प्रकाशित एक साल पहले आप बिना नाम के प्रकाशित करते हैं। आपने प्रकाशित किया था अपना हाँ और आई एक साल बाद कर दें।
छापा था हमने।
क्या है? कौन है शोएब शेख और कहानी?
तो क्या हुआ कि 2000 कब की बात है ये?
चौदह पंद्रह की।
हाँ तो जब हमने हमको ये बताया गया कि can not write the company's name which is called Exact Exact के लिंक्स Dawood Ibrahim के साथ मिलते हैं ऐसा माना जाता है कि है।
exact
तो हमको लगा ये बहुत बड़ी खबर है ये। और हम लिख सकते हैं at least newspapers in India should know it तो हमने सारे अखबारों को ये ईमेल लिखा और हमने ईमेल में किताब में रिप्रोड्यूस किया है कि भाई देखो हमको ये मिला है खुलासा ये ये हो रहा है। हमको मना कर दिया कि तुम लिख दो उसके बारे में। ये बहुत बड़ी खबर है कि अगर भारत के लोग एक डिग्री खरीद रहे हैं फेक पाकिस्तान के एक एक, कम, एक कंपनी के साथ तो ये तो बहुत बड़ी खबर है ना।
और ये फेक डिग्रियाँ बेचता था।
फेक डिग्री बेचता
किस किस तरह की फेक डिग्री बेचता था ये?
अब क्या है कि मान लीजिए कि आप जो है जॉब के लिए जाते हैं कहीं बाहर आपकी डिग्री जो है वो लखनऊ यूनिवर्सिटी की मान लीजिए है वो डिग्री जो है कागज़ के ऊपर है उस पर मोहर लगी हुई हिंदी में कुछ लिखा हुआ है। अब मान लीजिए कि एक यूनिवर्सिटी उसका नाम है मिडलैंड यूनिवर्सिटी न्यूयॉर्क में फैंसी से उसका लोगो है उस पर मोहर लगी यूएस सेक्रेटरी ऑफ़ स्टेट की। तो जो रिक्रूटर होगा उस किसको नौकरी देगा? वो देखेगा ये तो अमेरिका से पढ़ करके आ रहा है जबकि वो यूनिवर्सिटी एग्जिस्ट नहीं करती है। लेकिन वो चूँकि इतनी फैंसी डिग्री है और उसके ऊपर इतने अच्छी मोहर वोहर लगी तो लोग कहेंगे यार ये तो और उसका वेबसाइट भी बहुत अच्छी है शानदार कैंपस है सब कुछ है। तो 400 ऐसी यूनिवर्सिटीज रन कर रहा था वर्ल्ड वाइड वो और हज़ारों लोगों को उसने डिग्री दी हज़ारों क्या लाखों लोगों को डिग्री दी।
भारतीय नॉन भारतीय दुनिया भर के लोगों सबको।
पूरे वर्ल्ड में। सिर्फ़ मिडल ईस्ट के अंदर ढाई लाख लोगों ने डिग्री खरीदी उससे। और ये लोग जो थे वाइस प्रेसिडेंट सीईओज बन गए क्योंकि they had an edge over other people अगर आप पढ़ करके आ रहे हैं किसी कॉलेज से लेकिन वो डिग्री जो है बहुत फैंसी है और अमेरिका अच्छा क्या था कि they're forging stamp of the US Secretary of State क्योंकि वो जो लगी होती है यूनिवर्सिटी में बाहर की। अब उनकी अगर मोहर लग गई तो फिर बाकी जगह ने भी अपनी मोहर लगा दी कि सही ये तो सही है। एच आर वाला तो देखेगा ना कि ये तो शोएब शेख जिनका चैनल है बोल टीवी के नाम से जिनके ऊपर तमाम केस चल रहे हैं जिनके तमाम लोग अरेस्ट भी हो गए हैं उनको उम्र कैद भी हो गई अमेरिका में केस भी चल रहा है वो इसको रैकेट को रन कर रहा था। और ये बहुत बड़े स्केल पर रन कर रहा था। अभी भी इनके वो हैं। और ये बताते हैं कि आपको मिल जाएगा इस डिग्री। तो जब हम लोगों ने इन्वेस्टिगेट किया एज अ हमने इनरोल किया इनके यूनिवर्सिटी के अंदर तो फ़ौरन आ गया फ़ोन कि this is professor Jain calling from California और सब कॉल जो थी पाकिस्तान से आ रही थी और वो जो थे एक्सेंट बना के बोल रहे थे वो। तो थोड़ी देर बाद जब हमने उनसे कहा कि यार भैया मालूम कहाँ बैठे हो तुम? तो उतर है गाली गलौज के ऊपर। प्रोफेसर जो थे जिनके अंग्रेज़ी नाम थे जो अंग्रेज़ी बोल रहे थे वो धरते रहे कि उस पर उतर है तो ये ये हुआ। और even F B I U S army के तमाम लोगों ने ख़रीदी डिग्री जिस पर यू एस ने बहुत बड़ा इन्वेस्टिगेशन किया एफ़ बी आई ने। और तमाम लोगों को अरेस्ट किया कुछ लोगों को उम्र कैद भी हो गई है। शोएब शेख अरेस्ट भी हो गए थे। बाद में वो छुट गए और जिस जज ने उनको छोड़ा उसने बताया एफिडेविट लेके कि हमने पचास लाख रुपए लिया उनको छोड़ने का।
पचास लाख रुपए।
जी जी जी।
हम्म, मैं एक दो छोटी छोटी कहानियाँ और हैं उन पे आपसे बात करूँगा। एक है बेनज़ीर भुट्टो का सीक्रेट इंटरव्यू और एक है मकबूल फ़िदा हुसैन से बातचीत। मकबूल फ़िदा हुसैन किस पे पहले बात करें M.F. Husain पे कि बेनज़ीर भुट्टो?
जिस पे आप करिए मकबूल फ़िदा हुसैन पे कर लेते हैं।
ठीक है, मकबूल फ़िदा हुसैन आपको फ़ोन आपको बोलते हैं कि चलो बैंड बाजा बारात देखा जाए और आपने लिखा है कि आप ये बहाना बनाते हैं कि आपको पत्नी के साथ कहीं जाना है।
जी जी।
मतलब अगर मैं भदेश भाषा में कहूँ तो आप मकबूल फ़िदा हुसैन को टरकाने का काम करने की कोशिश करते हैं, लेकिन M.F. Husain आपकी पत्नी को फ़ोन मिलवाते हैं और बोलते हैं कि ये तो कहीं नहीं जा रहा है, आप भी चलिए आइए और हम लोग बैंड बाजा बारात देखेंगे।
जी जी। जी जी। जी जी।
बताइए।
तो एम हुसैन साहब बहुत ही कलरफुल पर्सनैलिटी थे और बहुत फुल ऑफ़ लाइफ थे तो हमारे तो उनसे बहुत दोस्ती हो गई थी। और वो कहते थे तुमने कुछ मांगा नहीं मुझसे आज तक लोग उनसे ऑटोग्राफ मांगते थे साइन मांगते थे तो अब तुम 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 अच्छे दोस्त हमारे। तो हम लोग अक्सर तो एक दिन फ़ोन आया कि आ जाओ पिक्चर देखनी है। हमने कहा भाई हमें घर जाना है वाइफ बोले नहीं नहीं वाइफ कहाँ है? हमने वाइफ शारजा। बोले फ़ोन करते हैं। तो उन्होंने कहा मैं शारजा हूँ। बोले अरे आप चाँद पर तो नहीं है कि आ नहीं सकती मैं टैक्सी भेज रहा हूँ आ जाइए। तो खैर क्या करते हुई तो हम लोग देखने गए मूवी। तो पिक्चर हॉल में वो बीच में गायब हो गए। नहीं कहाँ चले गए? तो पॉपकॉर्न वॉपकॉर्न लेकर के आए। फिर वो गाना शुरू हुआ उस पर खड़े डांस करने लगे।
है वही है वही।
तो नौ वो पिक्चर देख चुके थे वो। उसके बाद हम लोगों ने हम लोग गए कहीं लैम्ब चॉप्स वगैरह हम लोगों ने खाए। दो बजे के आसपास फारिग हुए। और उसके बाद मैं घर गया मेरे पास फ़ोन आया। तो कहीं पता नहीं क्या हो गया मैं हुसैन साहब को फ़ोन आ रहा है मतलब बीमार पड़ गए क्या हो गया? तो बोले तो पास अनुष्का का नंबर है? तो तीन बजे नंबर मांग रहे मुझे मुझे बात करनी है उससे।
अनुष्का ये हीरोइन फ़िल्म की?
जी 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 हाँ।
अच्छा।
तो बोले मुझसे बात करनी है। तो नहीं भाई सुबह हम बात कर सकते हैं नंबर भी तो नहीं मिल सकता नंबर। लेकिन बहुत ज़बरदस्त पर्सनैलिटी थे और उनको बहुत तकलीफ़ थी इस बात की कि वो इंडिया जा नहीं पाए।
वो बहुत दर्द था उनमें। वो कहते थे कि मेरे पास आज फ़ोन है मैं आज चला जाऊँ। और वो ही कहते थे बराबर कि जो उनके ऊपर ऐसा इल्ज़ाम है ये जो पेंटिंग वगैरह का।
हिंदू देवी देवताओं की नग्न तस्वीरें बनाने का।
हाँ हाँ हाँ। कहते थे मैंने तो रामायण पे काम किया हुआ है और तमाम हमारा काम इसके ऊपर है। और वो कोई ऐसे रिलीजियस भी नहीं थे कि कोई उनका कोई एजेंडा रहा हो। तो उनका बहुत दर्द था उनके दिल में। वो मिस करते थे बहुत इंडिया को। और वेरी सैड कि वो कतर में जाके रहे और पास अवे। कई बार उनसे उन्होंने कहा कि एक बार मेरे पास फ़ोन आ जाए गो बॉम्बे को बहुत मिस करते थे वो।
आखिरी किस्सा बेनज़ीर भुट्टो से बातचीत का। सारी किस कैसेट पे बातचीत हुई डिक्टाफोन पर रिकॉर्ड किया आपने जो छोटा वाला रिकॉर्डर आता है।
जी जी जी।
किसने ख़राब की कैसेट पूरी?
वो कैसेट कहीं रखी होगी हमारे पास वो हम ढूंढेंगे क्योंकि कई बार लोग उसके बारे में पूछ चुके हैं।
नहीं नहीं आपने कहा कि करप्ट हो गई आपने लिखा है कि वो कैसेट करप्ट हो गई।
करप्ट भी हो गई और क्या है कि वो डिक्टाफोन जो था वो ख़राब हो गया। अब उस कैसेट को हम कहीं लगाएँगे तब तो प्ले करेंगे उसको। तो हमें डिक्टाफोन ढूंढना पड़ेगा उस तरह का फिर उसको प्ले करना पड़ेगा। ये बहुत से उन्होंने चीज़ें बताई थी जो हमने उस वक्त नहीं छापी थी। अब काफ़ी वो एक्सप्लोसिव होगी वो बातें।
ठीक है तो बेनज़ीर भुट्टो से एक होटल में मिलते हैं आप।
बेनज़ीर भुट्टो से उनके घर पे मिले थे।
घर पे?
जी जी जी।
कहाँ पे?
दुबई में।
दुबई में।
लेकिन उनकी शर्त थी कि आप ये मत कहिएगा कि दुबई में मिले story should go at London date line
अच्छा आप ये कहिए कि हम लंदन में मिले हैं।
हाँ।
ओके।
तो हमने कहा भाई ठीक है हमें क्या? हमने पूछा एडिटर को भाई लंदन लेना तो अभी पब्लिश हुई लंदन डेट लाइन जबकि दुबई में मुलाकात हुई उनके घर पे।
किस साल की बात है लगभग ये?
साल भूल गया काफ़ी पहले की बात है इस पर शायद लिखा होगा।
अच्छा।
ये याद है कि बिलावल जो था बहुत छोटा सा था उसके लंबे लंबे बाल थे तो कहता इसको देखो बाल इसने तो बड़े बड़े कर रखे हैं कटवाता भी नहीं बाल। इस तरह की बात होती थी बिलावल से। और ऊपर उनका हॉस्पिटल बना रखा था अपनी माँ का उन्होंने वो की, की वालदा जो थी बहुत बीमार रहती थी। और उसके बाद she was a good लेकिन अच्छी बात करती थी वही प्रेजेंटेबल थी वो। और जब वो जा रही थी वापस पाकिस्तान तो उनको लोगों ने कहा हम लोगों ने भी कहा कि no you should think about it पर वो चली गई and you know what happened
हाँ कुछ महीनों बाद उनका कत्ल किया गया। उस इंटरव्यू में क्या क्या बोला था उन्होंने?
उन्होंने कई चीज़ें बताई थी।
कुछ तो बताइए आपने लिख दिया है कि अगर वो सारा ब्यौरे या सारे ब्यौरे आ जाए तो पाकिस्तान में भूचाल आ जाए। कुछ तो ब्यौरे शेयर करिए।
हाँ ये हाँ क्योंकि हमारे पास एग्जैक्टली वो है नहीं और तो उन्होंने बात की थी न्यूक्लियर ट्रीटी के बारे में बात की थी जो साइंटिस्ट हैं अब्दुल सलाम उनके बारे में बात की थी और मुशर्रफ उनको क्या डील दे रहे थे उसके बारे में बात की थी लेकिन वो कह रहे थे इसके बारे में ना करना इसके बारे में बात ना करना।
अच्छा।
एज ए जर्नलिस्ट हमने सोचा भी नहीं चलो उसके बारे में नहीं करेंगे बात या आउट ऑफ़ रिकॉर्ड लेकिन अब तो खैर क्योंकि उसकी वो नहीं है। सो, क्योंकि जो चीज़ें बताई उसमें ऑफ़ द रिकॉर्ड थी तो obviously it would have been worth something और चूँकि इतने साल हो गए, हमने भी सोचा नहीं कि किताब छपने के बाद बहुत लोगों ने कहा कि उसको निकालो, उसमें क्या है।
Off the record
Shall go look up it and see there is something there क्योंकि बहुत चीज़ें उसने बताई थी कि ये मत लिखना इसके अंदर, ये मत लिखना। तालिबान के बारे में बहुत सी बातें थी, जो कुछ उनके साथ हुआ। काफ़ी चीज़ें थी उसके अंदर। और उनकी डॉटर को कुछ आसिफा शायद नाम की डॉटर है, उनको कुछ लड़के कुछ परेशान करते थे, उनको कुछ स्किन डिसऑर्डर था तो उसके बारे में कुछ पर्सनल चीज़ें थी जो शायद अभी बताना भी सही नहीं होगा।
हम्म जी।
उसको लेकर काफ़ी कंसर्न थी वो। ये सब बातें हुई हमसे कि।
तो ये थी The Maz Files पे हमारी बातचीत। इस किताब को आप पढ़ना चाहें तो मेरे ख्याल से अधिकतर प्लेटफॉर्म्स पे उपलब्ध होगी ही। आप ख़रीद के मंगा के पढ़ सकते हैं। क्योंकि मैं एक पत्रकार हूँ और पत्रकार की किताब को रिकमेंड करने के साथ साथ मैं एक तुर्रा ज़रूर जोड़ूँगा कि अपनी क्रिटिकल थिंकिंग को ज़रूर साथ में रखते चलिए जब कोई भी आप पत्रकारों की लिखी किताब पढ़ें, पत्रकारों की लिखी रिपोर्ट पढ़ें। सवाल उठने चाहिए आपकी ओर से भी, सबकी ओर से। पत्रकारों का काम किसी भी सवाल से परे नहीं होना चाहिए, चाहे कोई भी कितना भी बड़ा या छोटा पत्रकार हो। बाकी इस बातचीत पर आपकी क्या राय है, हम ज़रूर जानना चाहेंगे। पढ़ते रहिए, लिखते रहिए, Lallantop देखते रहिए। कैमरे पे हैं मयंक और अमितेश। प्रोड्यूस किया है दीपक तेमुरिया ने। मैं हूँ सिद्धांत। Mazhar Farooqui को आप सुन ही रहे थे। बहुत बहुत शुक्रिया।